ये कहानी एक सच्चे देशभक्त सोहन की है। सोहन बहुत गरीब परिवार से था। सोहन की मां ने उसे जन्म देने के साथ ही इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। उसके पिता राजपाल गांव के अमीर सेठ चंदेरी लाल के यहाँ मजदूरी किया करते थे। चंदेरी लाल बहुत ही खड़ूस था। वो अपने मजदूरों से दिन भर मेहनत करवाता और फिर किसी न किसी बहाने से उनकी मजदूरी में कटौती करता रहता। राजपाल के साथ भी यही होता था। एक दिन अपना सारा काम खत्म करने के बाद राजपाल सेठ के पास गया और उससे हाथ जोड़कर बोला,
राम राम मालिक। अह, जब भाई किसी अच्छे काम के लिए निकलो तो ऐसे मनहूस आ जाते हैं मुंह उठा के। अब जल्दी बोल, बिल्कुल फालतू बखत नहीं है मेरे पास। मालिक, वो हमारा लल्ला बड़ा हो रहा है, स्कूल जाना चाहता है, तो मालिक अगर आप थोड़ा सा पैसा बढ़ाए दें, ज्यादा नहीं मालिक, बस गांव के सरकारी स्कूल में ओके भेजन की सोच रहे हते। अच्छा, और क्या करेगा स्कूल जाके तेरो लल्ला? हमायन मजदूरी ही तो करेगा जैसे तू करत है। अपना और अपने लल्ले का दिमाग जमीन पे ले आ, कोई पैसे वैसे नहीं बढ़ेंगे तेरे। पैसों का पेड़ दिख रहा हो क्या तुझे यन? अजय बता, तू परसों काम पर क्यों नहीं आ रहे? मालिक, वो बिटेना की तबीयत बहुत ही खराब हती बादिन, घरवाली जिंदा होती तो बाको ख्याल रख लेती, अब बाको अकेला छोड़ के हम कैसे आते मालिक? जुबान लड़ाए रहो है, तेरी इतनी हिम्मत, हमसे सवाल पूछ रहा है। ठीक है, तेरे दो दिन के पैसे कटे हैं अब तो।
ये कहकर चंदेरी लाल वहां से चला जाता है। राजपाल बहुत उदास हो जाता है। वो बड़ी उम्मीदों से चंदेरी लाल के पास आया था। उदास मन के साथ वो घर पहुंचता है। उसे देखते ही सोहन खुश हो जाता है और उससे कहता है,
अरे बाबा आ गए आप, हम पानी लाते हैं आपके लाने।
राजपाल पानी पीता है। उसका उदास चेहरा देखकर सोहन सब समझ जाता है और बड़े प्यार से कहता है,
बाबा, मालिक ने फिर कछु सुनाओ का? लल्ला हमें जो सुनाओ तो सुनाओ, पर मुसीबत तो यह है कि पैसा बढ़ान तो दूर, उस जालिम ने दो दिन की मजदूरी और काट ली। पूरा दिन इतना काम कराता है कि बस जान लेने के काजे बैठो है, और पैसा दिन में नानी मरत है बा कंजूस की। तुम परेशान ना हो बाबा, तुम दिखियो हम स्कूल जई हैं कैसे भी, अब पढ़ लिख के इस सेठ की अकल ठिकाने लगई हैं।
सोहन की बात सुनकर राजपाल मुस्कुरा देता है और आराम करने चला जाता है। सोहन ने अपने बाबा को दिलासा तो दे दी थी, लेकिन वो खुद नहीं जानता था कि स्कूल कैसे जाए। वो दिल से पढ़ना चाहता था और अपनी गरीबी दूर करने के साथ साथ समाज के लिए भी बहुत कुछ करना चाहता था। वो समाज में गरीबों के साथ हो रहे अन्याय को खत्म करना चाहता था। इसी उधेड़ बुन में वो अपने घर के बाहर बैठा था। तभी उसने देखा कि कुछ लड़के मिलकर एक गरीब बच्चे को जबरदस्ती कहीं ले जा रहे हैं। वो तुरंत वहां गया और उन लड़कों से बोला।
अरे भैया जू, जू का हो रहा है, काहे मार रहे एक है? ओए तू कौन है? इसका रिश्तेदार है क्या? चल निकल, नहीं तो तुझे भी लगाऊं दो चार।
सोहन को देखकर उस छोटे बच्चे में हिम्मत आ जाती है और वो सोहन से कहता है।
भैया भैया हमें बचाए लो, हमारा नाम अमित है और जो हमें जबरदस्ती ले जा रहे हैं भैया, हमने चलने से मना करी तो देखो हमें कितना पीटो है। ओए चुप हो जा, झूठ झूठ बोल रहा हो ये। सुनो, हमें लगत है आज दो मुर्गे फंसे हैं, चलो जाको भी उठाओ और चलो यंते।
सोहन उन लड़कों के इरादे समझ गया था। उसने तुरंत दिमाग दौड़ाया और जमीन पर पड़ी मिट्टी उन लड़कों की तरफ उछालनी शुरू कर दी। उसने अमित को भी ऐसा ही करने को कहा। दोनों ने मिलकर इतनी मिट्टी उड़ाई कि उन लड़कों की आंखों में मिट्टी भर गई। वो आंखें मसलते रह गए और सोहन अमित को लेकर वहां से भाग निकला। कुछ ही दूर पर खड़े एक आदमी ने ये सब देखा तो सोहन और अमित को रोक लिया और उनसे पूछा।
ए रुको जरा, कहां भाग रहे हो? उन लड़कों पर मिट्टी क्यों उड़ाई तुमने?
उस आदमी का नाम अभिजीत था और वो गांव के सरकारी स्कूल में मास्टर थे। सोहन उन्हें जानता था। उसने कहा।
मास्टर जी मास्टर जी, वो एक है जबरदस्ती अपने साथ ले जा रहे थे, हमने रोका तो हम अपन साथ ले जाने लगे, इसीलिए हमने।
मास्टर जी ने सोहन की बात सुनते ही तुरंत उन लड़कों को पकड़ लिया। हल्ला सुनकर गांव के कुछ और लोग भी वहां आ गए और फिर सबने मिलकर उन लड़कों को पुलिस के हवाले कर दिया। सभी गांव वालों और पुलिस ने भी सोहन को उसकी हिम्मत के लिए शाबाशी दी। अमित को सुरक्षित उसके घर पहुंचा दिया गया। मास्टर जी सोहन को उसके घर ले जाने लगे। फिर अचानक कुछ सोचकर रुक गए और सोहन से बोले।
सुनो बेटा, तुम तो मुझे कभी स्कूल में दिखे नहीं, फिर तुम्हें कैसे पता कि मैं मास्टर हूं? मास्टर जी, हमारे बाबा के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो हमें स्कूल भेज सकें, लेकिन हमाओ मन स्कूल जान को बहुत करत है। जाके लाने जाके लाने का? हम कभों कभों चुपचाप स्कूल में घुस जाते हैं, सब कुछ खिड़की के बालंग ठाड़े होकर बस देखत रहत हैं। जब आप क्लास में पढ़ात हो तो हम सब सुनत हैं और सीखन की कोशिश करत हैं, लेकिन लेकिन हम आगे से कभों ऐसा नहीं करी है, सच्ची कह रहे। आप हमारे बाबा को तो नहीं बताइयो, कहा है कि उन्हें बहुत बुरा लगी है।
सोहन की बात सुनकर मास्टर जी दंग रह जाते हैं। वो सोहन को लेकर उसके घर जाते हैं और उसके पिता राजपाल को सारी बात बताते हैं और कहते हैं।
आपका बेटा बहुत ही हिम्मती है। आज जो इसने किया, वो करने की बड़े बड़े लोगों में हिम्मत नहीं होती और इसे पढ़ने का भी बहुत शौक है। आप फ़िक्र मत कीजिए, मैं आपकी मजबूरी समझता हूँ। आज से सोहन की पढ़ाई लिखाई की सारी ज़िम्मेदारी मेरी। ये जब तक और जहाँ तक पढ़ना चाहेगा, मैं इसे पढ़ाऊँगा। मालिक, आप तो साक्षात भगवान बन के आए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मालिक।
उस दिन के बाद से सोहन स्कूल जाने लगा। इतना ही नहीं, मास्टर जी उसे अलग से भी पढ़ाते थे, वो भी बिना कोई फीस लिए। सोहन ने भी पढ़ाई में खुद को पूरी तरह से झोंक दिया। मास्टर जी की मदद से उसने बारहवीं तक गाँव के स्कूल से ही पढ़ाई की और पूरे ज़िले में टॉप किया। मास्टर जी ने उसकी मेहनत और जोश को देखते हुए उसे आगे की पढ़ाई के लिए शहर भेजा और कॉलेज की पढ़ाई के बाद यूपीएससी की तैयारी करने को कहा। इस बीच राजपाल बूढ़ा हो चला था और चंदेरी लाल पहले से भी ज़्यादा मक्कार। सोहन पढ़ाई के साथ साथ ट्यूशन भी पढ़ाने लगा और घर का खर्च उठाने लगा। उसने राजपाल को मजदूरी का काम करने से मना कर दिया और हर महीने उसके खर्च के लिए शहर से पैसे भेजने लगा। सोहन ने पूरा मन लगाकर यूपीएससी की तैयारी की और परीक्षा देकर बहुत अच्छी रैंक हासिल की। अब सोहन अपने ही ज़िले का कलेक्टर बन गया था। एक गरीब मजदूर के बेटे के लिए ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी। वो सबसे पहले मास्टर जी के घर गया। उनके पैर छुए और बोला,
मास्टर जी, आपके आशीर्वाद और साथ की वजह से आज मेरा सपना पूरा हो गया। मैं इस ज़िले का डीएम बन गया मास्टर जी। आप मेरे भगवान हो मास्टर जी। मुझे समझ नहीं आ रहा कि आपको शुक्रिया कैसे अदा करूँ।
सोहन रोने लगता है। मास्टर जी सोहन को गले लगा लेते हैं और कहते हैं,
नहीं बेटा, मैं तो बस एक ज़रिया था। ये तुम्हारी मेहनत और लगन ही है जिसने तुम्हें कामयाबी दिलाई है। सच तो यह है बेटा, एक शिक्षक तब तक अच्छा शिक्षक नहीं बन सकता जब तक उसे अच्छा शिष्य न मिले। मुझे तुम पर गर्व है और अब तुम्हारे लिए मेरी सीख यही है कि जो भी करना उससे समाज का और देश का भला होना चाहिए। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है बेटा।
सोहन मास्टर जी को भरोसा दिलाता है कि अब उसका लक्ष्य समाज से हर बुराई को दूर करना होगा। अपने पिता राजपाल को उसने अपने सरकारी आवास में बुला लिया और पूरे मन से उनकी सेवा करने लगा। इसके साथ ही उसने अपने ज़िले में हो रहे सारे गोरख धंधों का पता लगाया और उन सब के खिलाफ कार्रवाई की। पूरा गाँव सोहन पर गर्व करता था, लेकिन चंदेरी लाल के लिए तो सोहन का कलेक्टर बन जाना एक तमाचे जैसा था। ऊपर से चंदेरी लाल सालों से अपनी राशन की दुकानों से मिलावटी सामान बेच रहा था। इसके अलावा भी उसके कई काले कारोबार थे जो गैर सरकारी ढंग से चल रहे थे। धीरे धीरे चंदेरी लाल ने पूरे ज़िले में अपना काला कारोबार फैला लिया था। सोहन को जैसे ही इस बारे में पता चला, उसने पुलिस को चंदेरी लाल के खिलाफ जाँच के आदेश दे दिए।
चंदेरी लाल ये जानकर आग बबूला हो गया। वो तुरंत ही सोहन से मिलने उसके ऑफिस पहुंच गया। काफी इंतजार के बाद उसे सोहन से मिलने का मौका मिला। वो सोहन के केबिन में जाते ही गुस्से से बोला।
ए सोहन, तू कलेक्टर बन गो तो अपनी औकात भूल गो। तेरा बाप हमारे यहाँ मजदूरी करत हतो और तू हमारी जांच कराएगा। सीधे सीधे बोल, कितने पैसे चाहिए तुझे, दे दी हैं तुझे। पैसों के इसी घमंड में तुम जिंदगी भर गलत करते रहे चंदेरी लाल, लेकिन अब बस, तुम्हारे पाप का घड़ा अब भर चुका है। इससे पहले कि तुम्हें सरकारी अफसर को रिश्वत देने के जुर्म में जेल भिजवा दूं, दफा हो जाओ यहां से। वैसे जेल तो तुम जाओगे ही, और वो भी बहुत जल्द। तुम्हारे मिलावट के धंधे की वजह से न जाने कितने घर उजड़े हैं, कितने बच्चों की सेहत खराब हुई है। तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि क्या करते आ रहे थे तुम अब तक। घर जाओ और इंतजार करो जांच पूरी होने का।
चंदेरी लाल गुस्से में वहां से चला जाता है, लेकिन अब भी उसने हार नहीं मानी थी। उसने अपने गुंडों को सोहन पर हमला करने के लिए भेजा। एक दिन जब सोहन अपनी गाड़ी से घर जा रहा था तो चंदेरी लाल के गुंडों ने उसकी गाड़ी पर हमला कर दिया और उसे जान से मारने की धमकी भी दी। इस हमले में सोहन के ड्राइवर और उसे भी काफी चोटें आई थी, लेकिन फिर भी सोहन घबराया नहीं। उसने खुद की हिफाजत भी की और चंदेरी लाल के हर गोरख धंधे का पर्दाफाश करता गया और जल्दी ही चंदेरी लाल जेल की सलाखों के पीछे पहुंच गया। धीरे धीरे उसने अपने जिले में चल रहे सारे गलत कामों को रोक दिया और सरकारी योजनाओं का फायदा गरीबों तक पहुंचाया। उसकी कोशिश थी कि हर बच्चे को पढ़ाई का अवसर मिले और गरीबों को उनकी मेहनत के मुताबिक सही मेहनताना मिले। उसके जिले को आदर्श जिला घोषित किया गया और सरकार की तरफ से उसे सम्मानित किया गया। सोहम एक सच्चा देशभक्त था और आगे भी वो देशभक्ति के इसी जज्बे के साथ समाज की भलाई के लिए काम करता रहा।